आज बात करते हैं केले के तंत्री प्रियोगों के बारे में मूसा जादी के घास्तार पौधे और उनके द्वारा उत्पादित फल को केला कहा जाता है मूल रूप में यहां दच्छिन पूर एशिया के उस्न देशी ये छेत्र के हैं और संबहता इनको मूल रूप में पापूआ नियूगिनी में उगाया गया था केले के अदबुद फल होते हैं या औसधी गुनों से परपून होते हैं कच्छा केला भी खाया जा सकता है और पका भी पका हुआ केला ब्रहस्पति ग्रह से सम्मंदित है और कच्चा केला बुद्ध ग्रह से सम्मंदित है केले की मिठास मंगल से और रंग ब्रहस्पति से सम्मंदित होता है केला जितना घुलता जाता है उतना ही मंगल से नर्दीक होता जाता है कई बार तमाम कोशितों के बाद भी हमें धन की प्राप्त नहीं होती या धन रुकता नहीं तो गोपी चंदन का प्रयोग करना चाहिए किसी भी गुरुवार को या गुर्पुस योग पर गोपी चंदन की नौडलियां लेकर केले के पेंड पर टांग देनी चाहिए इससे धन प्राप्त होती है वा इच्छित मनोकामनाओं की पूर्थ होती है धन प्राप्त और मनोकामना पूर्थ का एक अन्य उपाय भी है कि किसी भी सुकल पच्छ को बुधवार के दिन शंद्याकाल के पश्चाथ केले के पेंड पर जल चढ़ा कर रोली चंदन लगा कर केले की जड़ प्राप्त करने के लिए प्राथना करें गुरवार को प्राता जाकर उसी पेन से एक जड निकाल लें फिर उस जड को केसर के जल में डालकर सामने दीपक जलाकर ओम ब्रहस पतय नमा का एक माला जब करें फिर उस जड को किसी पीले कपड़े में बांद कर धन रखने वाले इस्थान पर रखें इससे धन का लाब होता रहता है और माता लश्मी की प्राप्त होती है एक अन्य उपाई यह है कि गुर पुस्यने चेतर में पीले वर्त धानाड करके केले की जड़ प्राप्त करें और फिर उस जड़ को गंगा जल से धोकर पीला धागा बांद कर तिजोरी या पर्स में रखें इससे धन लाब के योग बनेंगे और धन प्राप्त होती रहेगी अगर जादा आर्थिक परिशानिया हो तो मंदिर में केले के दो पेंड जिसमें से एक नर हो वा दूसरा मादा हो एक साथ लगाएं जिन जात्कों की कुंडली में ब्रास्पतिगरा कमजोर है उन्हें पुखराज पहनना चाहिए लेकिन अगर पुखराज नहीं खरी सकते हैं तो केले की जड़ पीले कपड़े में बांध करके कमर या भुजा पर धारन करनी चाहिए ब्रास्पतिगी किपा पानी हो तो नहाने के बाद केले के पेंड पर नेमित जल चड़ाना चाहिए जिन जातकों की साधी में बाधाय आ रही हो उनको पीले वस्तर में हल्दी बांध कर केले के पेंड पर एक ब्रास्पतिवार को बांधनी चाहिए वा दूसरे ब्रास्पतिवार को वह हल्दी बहते हुए जल में प्रवाहित कर देनी चाहिए ऐसा कम से कम 11 ब्रहस पतिवार करने से विवाह अतिसीग्र हो जाता है हमारे वीडियो जो आपको कैसे लग रहे हैं अगर अच्छे लग रहे हैं तो को पहला लाइक करिए सेर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब आज से करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार नमस्कार